पर द्वारका कोट बारेस असेस्टन के चुनाव होने हैं, बहुत से कंडिडेट मैदान में हैं, उनी में से हमारे साथ हैं राजेश्वर धागर जी, जो की सेक्टरी पद के लिए चुनाव लड़ रहे हैं, आये मिनवाते हैं। राजेश्वर जी, रूबर रुकारे कर्मार भी धागर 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 जो आप ये चुनाव लड़ रहे हैं, सेक्टरी पद के लिए, कौन-कौन से मुख्य मुद्दे होंगे आपके। सर, सबसे पहले तो सबसे मेन प्रॉब्लम हमारे लिए है चैंबर्स की, चैंबर्स का मुद्दा पिछले चार साल से लटका पड़ा है, और कुछ हाद तक मेरे पिछले कारियकाल में इसको हमने एक स्ट्रीम लाइन पर ले आए थे हम, और वो मुद्दा सबसे प्रायरिटी पर है मेरे लिए क्योंकि चैंबर्स की बहुत सौर्टेज है और नए बच्चों को सिटिंग की बहुत प्रॉब्लम है, सबसे पहला मुद्दा तो मेरा ये रहेगा, दूसरा मुद्दा मेरा रहेगा, नए बच्चे जो आते हैं, उनके लिए एक सोर्स ओफ इंकम जनरेट क करने का हमारे पास ये आइडिया है कि एक लिस्ट बनाई जाएगी नए बच्चों की, उनको लोकल कमिशनर अपॉइंट किरवाया जाएगा, और कोर्ट रिसीवर अपॉइंट करवाया जाएगा, ताकि उनको एक फीस टाइप, बता टाइप मिले उनको, वो जब कोर्ट अ करने के लिए कि जो हमारे नए बच्चे आते हैं, उनकी एक लिस्ट बनाई, वो कोई आर्बिट्रेरी अपॉइंट में नहीं हो, क्योंकि कोर्ट आज कल क्या कर रही है, कोर्ट में ये देखा गया है कि जो जज का जानकार है, जो जिसका क्लोज है, उसको वो अपॉइंट क बहुत कम है, पहले बहुत बड़ा जूरिस्टिक्शन था, लेकिन वो किसी कारण वस यहां से चला गया, कुछ थाने हम पिछली बार भी ले के आए थे, तीन थाने, अब की बार मेरी कोशिस है, मायापुरी, सागरपुर, आई जी आई और तिलक नगर या रनोला थाना, इ जो नए बच्चे आते हैं, उनको बहुत सारे ऐसे बच्चे बड़ा इंटेलिजेंट हैं, वो जुडिशिरी की तयारी करते हैं, जुडिशिरी की तयारी के लिए उनको जाना पड़ता है, मुखरजी नगर या करोलबाग, मेरा मेन उदेश से यह रहेगा, कि जैसे ही हम आ competitive exams की वो तो करी रहे हैं और जो नए हमारे एड़ोकेट वाई हैं जो प्रोफेशन में ही रहना चाहते हैं उनकी प्रोफेशनल नॉलेज अप्लिफ्टमेंट के लिए ये कर्येकरम किया जाएगा जैसे यह कफी सारे मुद्दे हैं इनमें से कौन सा मुद्दा ऐसा जो प्रात प्रॉब्लम हां हमारे यहां पर पार्किंग यह दो मुद्दे में प्रायरिटी पर हमारे जैसे बहुत खूब हमारी शुक्त कामने आपके साथ हैं तैंक यू से कैमरमेन अश्योक के साथ वीपी शर्मा आयने श्यूर्स तैंक यू तैंक